गुरु गदाहाचीन एकदम से पगला गया है टाइवान को लेके इबकलोल थोड़ी सी बात के लिए मुँँ फुला लेगा बहुत जल्दी रिशिया जाता है गुरु चाइना इस टाइम पे जो मुर्गी बनात फिरा थी इसके पीछे की वजाहेट टाइवान की प्रेशिड तो गुरु कैसे हो चीन के सतर से अधिक फाइटर जेट घूम रहे थे टाइवान के उपर गदाहाचीन इतनी तेजी में टाइवान को गिरने पहुँचा है कि इसका जो सबसे खतरनाक एरक्राफ्ट केरियर ही जिसका नाम है सेंडों इस ससुरा सही से बना नहीं है लेकिन फिर भी पनिया में उतार दिया है बताओ ऐसा लगता है कि गदाहाचीन बहुत जल्ली टाइवान को निप्टाएगा तेकिन चीन के लिए टाइवान पे कबजा करना इतना असान नहीं है क्योंकि जहिया गदाहाचीन पे मिसाइल मारा तो यह अमेरिका भी कई के पता लागाते हैं कि जहिया उनलोग टाइवान पे कबजा करने आएंगे तो यह उनलोग कहां कहां और कईसे कईसे मारेंगे देख रहे हो कितना भयंकर त्यारी चालू है अब गुरू आप लोके दिमाग में चलता होगा कि इतना कुछ होई गवा अमेरिका नहीं लो करना चालू किया वह सहीं तुरंत अमेरिका का एरक्राफ्ट केरियर यूसेस निमिड्स जो की बहुत खतरना के साथ भयंकर ही यह पहुंच गया है टाइवान के बगले में और गधा चीन का जो एरक्राफ्ट केरियर ही सेंडों इसको तो कच्छा निगल जाएगा यूसेस साइज में सेंगडोंग से डबल है गुरू अगर जहां जे गलती से भी चीन ने टैवान पे हमला बोला तब तो आराम से इनको पाने ये मार के सुवर बना देगा इधर का माहोल एकदम गरम था तब तक पता चलता है कि जपनवा खूद गया है इसमे जपान ने बता है कि अइसे टाइम पे अपने फाइटर जेट को उड़ाया जब चीन ने अपने एरक्राफ केरियर सेंडोंग से 120 लॉंच और लेंडिंग को अंजाम दिया वहीं दूसरी और अमेरिका ने बोला कि उसकी तरफ से गाइड़ेड मिसाइल, दिस्ट्रोयर, फ्रीडम ओफ निविग अपरेशन के तहट दक्षनी चीन सागर की तरफ रवाना कई दिया गया है, गुरु तब तक पता चलता है कि गधाचीन ने अपना यू धब्यास बन कई दिया है, अचानक गधाचीन नोर्मल कईसे हो गया, तो गुरु उसके पीछे की वजा है, अमेरिका, यूए साउस फ गधाचीन ने अपना यू धब्यास बन कई दिया, और चेतावनी दिया है, गधाचीन ने धमकी में बोला, कि हमारी आर्मी लड़ाई के लिए एकड़म तयार है, बाहर से कौनों भी देश हमारे बीच में आया, तो उसको हम मारेंगे, अब यहाँ चीनी सरकार दवाई खा के दवा करती है कि तैवान उनके देश का हिस्सा है, जबकि तैवान की सरकार का कहिना है, कि तैवान एक देश है, ना कि चीन का हिस्सा, तो गुरू बवस आज के लिए इतना ही, वीडियो आपको कैसा लगा, कोमेंट करके जरूर बता आना